बच्चों, किसी का भी दुख देखना क्या अच्छा लगता है क्या? और वह भी दुख जो अपनों की मौत के ऊपर हो, बिल्कुल भी नहीं। जी हाँ, हमने हमारा फर्स्ट पार्ट कवर किया था The Lament, एक विलाप के ऊपर, जो कि एंटन चेखव सर की एक रचना है, और हमने इसका पार्ट फर्स्ट कवर कर लिया था। बच्चों, हमने पार्ट फर्स्ट में बात की थी हमारे ऑथर की, एंटन चेखव सर की, कि 1810 में इनका बर्थ हुआ था और इन्होंने अपनी मेडिसिन की जो स्टडी है वो पूरी की थी। लेटर ऑन 1880 में इनका एक शॉर्ट स्टोरी अपीयर्ड हुई और हम सबको देखने को, पढ़ने को मिली। और उसके बाद में 7 इयर्स में इन्होंने नियर अबाउट 600 Short Stories हम सबके लिए बना के दी है। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा कीर्तिमान है। बहुत अच्छा लगता है कि इतना अच्छा कलेक्शंस इन्होंने दिया है। इनकी जो स्टोरीज हैं उनका जो मेन पॉइंट है वो क्या होता है, ऐसे ह्यूमन बींग्स के विलाप को, दुख को प्रदर्शित करना जो कि लगता है कि वो कहीं पे भी नहीं शो कर सकते। For example in this story, यहाँ पे जो हमारा करेक्टर है वो भी तो इसी तरह से है। उनके बेटे की डेथ हो चुकी है और उनको कहीं पे कोई भी ऐसा बंदा नहीं मिल रहा है जो उनकी बातों को शेयर कर सके। नहीं नहीं नहीं, बाकी सारी हम पढ़ेंगे यहाँ पे, तो अपने अपने बुक्स ओपन कर लें और मेरे साथ तैयार हो जाइए चैप्टर रीडिंग के लिए। हम one by one chapter reading करेंगे, one by one line by line इसको करते हुए। सबसे बड़ी बात है आप पेंसिल जरूर अपने पास में रखें क्योंकि आपको हार्ड मीनिंग्स नोट डाउन करने हैं। Okay, so today we are taking our second part, और सेकेंड पार्ट में हम स्टार्टिंग कर रहे हैं इयोना नाम के एक ऐसे करेक्टर से जिनके बेटे की डेथ हो चुकी है। Let's start. स्टार्टिंग देखिए स्टोरी की किस प्रकार हो रही है। It is twilight. A thick wet snow is slowly twirling around the newly lighted street lamps and lying in the soft thin layers on roofs, on horses, backs, on people's shoulders and heads. बिजली जो है वो रोशन हो चुकी है और उसमें क्या दिख रहा है, एक थिक, थिक मीन्स मोटी, हैविंग अ लार्ज डिस्टेंस, एक मोटी सी वेट स्नो दिख रही है। स्नो, स्नो मीन्स बर्फ, बर्फ की एक मोटी सी लेयर दिख रही है। और हम क्या देखते हैं, जो लेयर है वो ट्विर्लिंग कर रही है। Twirling it means to round and round quickly. जो लाइट है गली की, जो लैंप की लाइट है वो बर्फ से ढके हुए स्थानों के ऊपर अलग ही तरह की चमक बिखेर रही है। और हम क्या देखते हैं, कहाँ कहाँ पे है बर्फ बिखरी हुई, ऑन रूफ्स, छतों पर है, ऑन हॉर्सेस बैक, घोड़े के जो पीठ होती है उसके ऊपर है। इसके अलावा पीपल्स के शोल्डर्स पे भी है। हम क्या देखते हैं कि चारों तरफ बर्फ ही बर्फ है और जो स्ट्रीट लैंप की रोशनी है उससे एकदम ऐसा लग रहा है कि चारों तरफ दूधिया रोशनी में बर्फ ही बर्फ दिखाई दे रही है। The cab driver Iona Potapov is quite white and looks like a phantom. हमारे जो स्टोरी के किरदार हैं, जी हाँ, यानो पोटापोव, यही हमारे स्टोरी के मेन हीरो हैं। और हम क्या देखते हैं, ये एक कैब ड्राइविंग का काम करते हैं। और ये जो कैब ड्राइविंग है ये किसकी है, इनके पास में एक घोड़ा गाड़ी है। उस घोड़ा गाड़ी पे ये पैसेंजर्स को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने लाने का कार्य करते हैं। तो योना पोटापोव एकदम वाइट हो चुके थे और फैंटम की तरह लग रहे थे। Phantom is means the spirit of a dead person. बर्फ की उनके ऊपर पूरी गिर चुकी है और उनके ऊपर ऐसा बर्फ की मोटी लेयर हो चुकी है, ऐसे लग रहा है एक सफेद आत्मा यहाँ पर निवास कर रही है। He is bent double as far as a human body can bend double. हम क्या देखते हैं कि याना पोटापोव ने ठंड के मारे अपने आप को इतना फोल्ड कर रखा था, इतना मुड़ चुके थे जितना कि उनकी कैपेसिटी थी। It means वो डबल फोल्ड में हो गए थे। He seated on his box, he never makes a move. वो बॉक्स के ऊपर बैठे थे और बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं कर रहे थे। If a whole snowdrift fell on him, it seems as if he could not find it necessary to shake it off. Snowdrift, snowdrift means बर्फ का बड़ा सा ढेर, a deep pile of snow. अगर उनके ऊपर बर्फ का एक बड़ा सा ढेर भी अगर गिर जाता है तो ऑथर क्या कहते हैं कि वो अपने आप को हिलाना भी महसूस नहीं करते हैं। It means अपने ऊपर से बर्फ भी नहीं हटा रहे हैं। His little horse is also quite white and remains motionless. इनका जो छोटा सा घोड़ा था, it means pony घोड़ा था इनके पास में, और वह भी एकदम मोशनलेस था। It means बिना हिले डुले ही वहां पे स्टिल पोजीशन में खड़ा था। Its immobility, its angularity and its straight wooden looking legs even close by give it the appearance of a gingerbread horse worth a kopeck. अब देखिए, घो-, पहले हमने ये ना पोटापोव के बारे में पढ़ा कि उन्होंने अपने आप को बिल्कुल समेट के रखा है ताकि उनको ठंड ना लगे। अब हम हॉर्स की बात कर रहे हैं तो हॉर्स भी बिल्कुल मोशनलेस है। मोशनलेस मीन्स बिल्कुल गतिहीन है और उन्होंने भी अपने आप को इतने एंगल में, हम कहते हैं ना 90 डिग्री एंगल, 45 डिग्री एंगल, तो इन्होंने भी अपनी आपको कोणीय स्थिति में रखा हुआ है। और इनके जो स्ट्रेट वुडन लुकिंग लेग्स हैं, उनके पाँव कैसे लग रहे हैं, एकदम जैसे लकड़ी के बने हुए पाँव हो उस तरीके से हैं, वो भी अपने आप में क्लोज कर रखे हैं, ऐसे लग रहा है कि सर्दी की वजह से वो भी सिकुड़ के बैठे हैं। It is no doubt plunged in deep thought, और बिल्कुल भी हम कह सकते हैं कि ऐसा लग रहा है कि ये जो है ऐसे स्टिल पोजीशन में है कि जैसे वो कुछ सोच रहे हैं। If you were snatched from the plug from your usual grey surroundings and were thrown into this low full of monstrous lights and ceasing noise and hurrying people, you too would find it difficult not to think. अब वहाँ के सर्कमस्टेंसेस की हम बात कर रहे हैं। सर्कमस्टेंसेस क्या है देखिए बच्चों, snatched, snatched means to take with rough quick movement, कोई आपके ऊपर झीना झपटी कर दे। आपको पता है कई बार जो चेन स्नेचर्स वगैरह होते हैं या जो चोर होते हैं वो क्या करते हैं, आते जाते किसी की चेन को स्नेच कर लेते हैं या किसी का पर्स स्नेच कर लेते हैं। तो यहाँ पे स्नेच का वही मीनिंग है। तो ये कहा गया है कि ऐसा लग रहा है जैसे कि किसी को स्नैच कर दिया जाए। पूरी तरफ ग्रे सराउंडिंग्स है, इट मीन शांति ही शांति का माहौल है और सराउंडिंग एकदम ऐसे लग रहे हैं जैसे भूता सराउंडिंग होती है ना। इसके अलावा क्या कहा गया है, slug, slug means marshy land, वहाँ की ज़मीन कैसी है, मर्शी लैंड है, दलदल है, क्यों है, स्नो बहुत ज़्यादा है और स्नो की वजह से वहाँ का जो लैंड एरिया है वो मर्शी हो चुका है। इसके अलावा मॉन्स्ट्रस, ऐसे लग रहा है कि जो लाइट्स हैं वो चारों तरफ हमें शो कर रही है। इट मीन्स कहीं किसी की परछाई भी दिख रही है, स्नो से ढकी हुई परछाई है, तो वो भी एक अलग ही तरह का डरावना माहौल वहाँ पे क्रिएट कर रही है। Unceasing noise and hurrying people, लोग बहुत जल्दबाजी में हैं। आप भी क्या देखेंगे कि अपने आप में आपको सोच ही नहीं पाएंगे। Something different atmosphere is there. Iona and his little horse have not moved from their place for a long while. Iona और जो उनका छोटा घोड़ा था उन्होंने अपनी जगह को बिल्कुल भी एक मिनट के लिए भी नहीं छोड़ा था। इट मीन्स दोनों ही घोड़ा और उसका मालिक इयोना एकदम स्टिल पोजीशन में बैठे थे। They left their yard before dinner and up to now not a fare. और इसका रीज़न भी बताया गया है कि उन दोनों ने क्या किया है, डिनर लेने के बाद में वो घर से निकल गए थे और अभी तक इतनी देर तक वो वहाँ पे बैठे हैं और उनको एक भी फेयर, एक भी किराए के लिए कोई भी बंदा नहीं मिला है। The evening mist is descending over the town. The white lights of the lamp are replacing brighter rays and the hubbub of the street is getting louder. अब देखिए यहाँ पे सिचुएशंस को बताया जा रहा है, जो स्ट्रीट है, गली है, उसके बारे में बताया जा रहा है। हबब, हबब मीन्स शोरगुल।
अब बताया जा रहा है कि खाना खाने के बाद में दोनों जने निकल गए थे, लेकिन अभी तक उनको एक भी पैसेंजर किराया देने के लिए नहीं मिला है। इसके अलावा वो क्या देखते हैं कि जो इवनिंग है वो डिसेंडिंग पोजीशन में, इट मीन्स ढलती जा रही है, और जो वाइट लाइट्स हैं लैंप की, लैंप की लाइटें क्या है, एक अलग ही तरह की दूधिया रोशनी दे रही हैं, ब्राइटर रेज है उनकी, और जो स्ट्रीट का शोरगुल है वो भी गहराता जा रहा है। Cabby for Viborg way suddenly hears Iona. Cabby, और तभी इयोना को जो स्लेज ड्राइवर है उन्हें एक आवाज़ सुनाई देती है। क्या आवाज़ सुनाई देती है? कैबी किस, किस जगह के लिए? विबॉर्ग वे, विबॉर्ग वे जाने के लिए कैब तैयार है क्या? और वापस वो इयोना सुनते हैं कैबी, इट मीन्स इयोना को ही संबोधित करके कहा जा रहा है कि क्या आप जाने के लिए तैयार हैं क्या? भेजने वाला, इट मीन्स गाड़ी में पीछे बैठने के लिए कौन पैसेंजर आया है? क्या वो इयोना की दुख दर्द को शेयर करेगा या नहीं करेगा? पढ़ते हैं हम बच्चों यहाँ पे। Iona jumps and through his snow covered eyelashes sees an officer in a great coat with his hood over his head. और इयोना को जैसे ही पैसेंजर की आवाज़ सुनाई देती है, इयोना क्या करते हैं, जंप करते हैं, अपनी जगह को छोड़ देते हैं और उनकी जो आई लैशेज, आई लैशेज मीन्स आंखों की जो पलकें होती हैं, उन पलकों पे बर्फ जमी हुई होती है, तो आई लैशेज को जैसे वो पलकें झपकाते हैं वो बर्फ जो है वहाँ से गिर जाती है। वो क्या देखते हैं कि एक ऑफिसर हैं, उन्होंने कोट पहना हुआ है और उनका जो हुड है, hood means the part of a coat that is pulled to cover head and neck. आपने देखा कि ऐसे हुड्डी नुमा हम टी शर्ट्स या ओवरकोट पहनते हैं सर्दियों में, तो जो हुड्डी नुमा कैप थी टी शर्ट्स की या जैकेट्स की जो कैप थी, उनकी वजह से जो ऑफिसर है उनका पूरा सिर ढका हुआ था। विबॉर्ग वे, ऑफिसर वापस बोलते हैं कहाँ जाना है बच्चों? विबॉर्ग वे जाना है। Viborg way, the officer repeats, are you asleep? Ah, Viborg way. और ऑफिसर को वापस कहना पड़ता है कि क्या आप सो रहे हैं क्या, हमें विबॉर्ग वे जाना है। With the nod of assent, Iona picks up the reins, in consequence of which layers of snow slip off the horse back and neck. और जैसे ही दोबारा कहा जाता है ऑफिसर के द्वारा, इयोना जो है अपने आपको हिलाते हैं। Nod, nod means to assent, assent means आप ये देखिए स्वीकृति देना, एसेंट, एसेंट मीन्स स्वीकृति देना। इयोना स्वीकृति में कहते हैं कि हाँ जी मैं विबॉर्ग वे जाने के लिए तैयार हूँ। और इसके लिए वो क्या तैयारी करते हैं, वो साथ में ही जो स्नो की लेयर जो हॉर्स के बैक और नेक पे होती है उसको जैसे ही हॉर्स को झटका देते हैं तो हॉर्स भी अपने बैक से और अपने नेक से बर्फ को हटाता है। इट मीन्स आप देखिए कैसी सिचुएशन है, बहुत ज़्यादा बर्फबारी हो रही है और उस बर्फबारी में अपने और अपने हॉर्स के लिए पूरा खाने का प्रबंधन करना इयोना के ऊपर ही आ गया है। इसके अलावा इनको एक बहुत बड़ा दुख भी साल रहा है और वह दुख क्या है बच्चों, वह दुख है इनके बेटे की लास्ट वीक ही डेथ हुई थी और ये इस पोजीशन में है कि ये किसी से भी अपनी बातों को शेयर नहीं कर पा रहे हैं, तो उसी को ही अपने दिमाग में उधेड़पुन रखते हैं। बट कहते हैं ना कि कमाना ज़रूरी है और कमाने के लिए ही ये अपनी घोड़ा गाड़ी को लेके बाहर आ गए हैं और कमा रहे हैं। देखिए नेक्स्ट इनको कंटिन्यू करते हैं हम। The officer seats himself in the sledge. The cab driver smacks his lips to encourage his horse. Smacks, smacks means to hit with the inside of hand, झटका देना। ऑफिसर क्या करते हैं, गाड़ी में पीछे बैठ जाते हैं और जो कैब ड्राइवर है, इट मीन्स जो याना पोटापोव हैं, वो क्या करते हैं, एक झटका देते हैं और अपने लिप्स को भी एक मूवमेंट देते हैं। आपने देखा होगा बच्चों, एनिमल्स के संग रहते हैं तो एनिमल्स की लैंग्वेज या उनको ऐसी लैंग्वेज में समझाना पड़ता है कि वो समझ जाएं। जब हम हॉर्स राइडिंग करते थे तो हमें भी यही सिखाया गया था कि कैसे आप हॉर्स की लैंग्वेज में उनके जो साइंस होते हैं उनको सीखें और उनके अनुसार वैसा ही बर्ताव करें। तो यहाँ पे जो कैब ड्राइवर हैं वो भी हॉर्स को इस हिसाब से इशारा करते हैं कि जो हॉर्स है वो भी एनकरेज हो जाए, गाड़ी अपनी जगह को छोड़ दे, अपने लिप्स मूवमेंट से वो कोई और आवाज़ निकाल के हॉर्स को समझाना चाहते हैं। Stretches out his neck like a swan. Swan means हंस, आपने देखा होगा ऐसा जिसकी सफ़ेद रंग का जो गर्दन है वो बहुत ही लंबी होती है। Sits up and more from habit than necessity, brandishes his whip. अब हॉर्स के बारे में बताया जा रहा है, हॉर्स ने क्या किया, एक जो हंस होता है जिसकी लंबी सी गर्दन होती है उसकी तरह अपनी गर्दन को झटकाया और इधर-उधर देखते हुए उठते हुए उन्होंने क्या किया, अपनी हैबिट से हटके वो brandishes, brandishes, brandishes means to wave in the air in an aggressive और एक्सेसिव वेव। उत्तेजना में कोई वस्तु जैसे लहराती है, क्या वस्तु, व्हिप, कोड़ा, जो चाबुक बोलते हैं, जिससे कि घोड़े को हल्के से पुशअप करके इयोना चाहते थे कि घोड़ा जो है रफ्तार पकड़ ले और जो पैसेंजर है उन्हें अपनी मंजिल तक पहुंचा दे। The little horse also stretches its neck, bends its wooden looking legs and makes a move undecidedly. और अंत में घोड़े को भी तैयार होना पड़ता है, घोड़े को भी रवाना होने के लिए तैयार होना पड़ता है। और वो क्या करते हैं, स्ट्रेचेस करते हैं अपनी गर्दन को। इसके अलावा जो उनके पाँव होते हैं उनको लकड़ी नुमा पाँव होते हैं। इट मीन्स हम क्या देख रहे हैं कि घोड़ा जो है वो थिन है, तो लकड़ी नुमा पाँव को भी स्ट्रेच करके उनको मूवमेंट के लिए तैयार करते हैं। और उनको कुछ भी इच्छा नहीं है, लेकिन उन्हें अपने मालिक का काम करना ही है। इट मीन्स दोनों घोड़ा को और जो इयोना पोटापोव है दोनों को अपनी अर्निंग के लिए किसको लेके जाना पड़ा बच्चों? फर्स्ट पैसेंजर कौन था? ऑफिसर। फर्स्ट पैसेंजर कौन था बच्चों? ऑफिसर। ये ध्यान रखिएगा कि कितने पैसेंजर्स इयोना की गाड़ी में बैठे थे। It's a question for all of you. What are you doing werewolf? Is the exclamation of Iona hears from the dark mass moving to and fro as soon as they have started. To and fro means इधर उधर। जब वो बार-बार घोड़ा और जो घोड़े का मालिक है, इट मीन्स घोड़े गाड़ी का जो मालिक है इयोना पोटापोव, बार-बार अपने बर्फ को हटा रहे थे, अपने आप को स्ट्रेच लेस कर रहे थे, इट मीन्स अपने आप को तैयार कर रहे थे, तो उनके पास में एक आवाज़ सुनाई देती है कि तुम वुल्फ की तरह कर क्या रहे हो, क्या तुम्हें पता नहीं है, क्या तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा। उनको एक अंधेरे में एक आवाज़ आती है, वो इधर उधर देखते भी हैं और धीरे-धीरे अपनी घोड़ा गाड़ी की रफ्तार को तेज करते हैं। Where the devil are you going? To the right. और यहाँ पे इयोना जो है अपने हॉर्स को एक इंडिकेशन देते हैं कि आप जा कहाँ रहे हैं, सही दिशा में जाइए, राइट में जाइए। You do not know how to drive. और इसी बात पे ऑफिसर क्या कहते हैं, आप नहीं जानते क्या कि आपको जो घोड़ा गाड़ी है उसको ड्राइव कैसे करना है। Keep to the right calls the officer angrily. और ऑफिसर को गुस्सा आ जाता है और ऑफिसर क्या कहते हैं कि अपनी गाड़ी को राइट में लेके ही चलिए, घोड़े को क्या समझा रहे हो आप, खुद समझिए कि जो गाड़ी है वो राइट वे में ही जानी चाहिए। A coachman from a private carriage swears at him. A passerby who has run across the road and rubbed his shoulders against the horse's nose looks at him furiously.
देखिए यहाँ पे इसको कंटिन्यू करते हैं, हम क्या देखते हैं, कोचमैन। इट मीन्स एक और कोचमैन, जो आपको पता है सड़क है, सड़क पे रास्ते में और भी कई जो घोड़ा गाड़ियां हैं वो चल रही हैं। तो एक दू-, दूसरे साइड का कोचमैन था, उनको क्या लगा कि ये तो गलत हो रहा है। क्या गलत हो रहा है? इयोना पोटापोव अपनी गाड़ी को नहीं संभाल पा रहे हैं। तो दूसरे कोच ने क्या कहा, प्राइवेट कैरेज में थे, दूसरे कोच ने क्या कहा कि आपको पता नहीं है क्या आपको सड़क कैसे क्रॉस करनी है। और एक और पर्सन था, उनके संग क्या हुआ, जो घोड़े की नाक है वो उनसे टकरा गई। वो क्रॉस कर रहे थे सड़क को और घोड़े की नाक टकरा गई। इससे क्या हुआ, उनको बहुत तेज गुस्सा आ गया, क्रोध आ गया बहुत तेज। और क्या किया उस पर्सन ने, as he sweeps the snow from his sleeve, अपनी स्लीव्स से बर्फ को झड़काते झड़काते वो गुस्से से देख के घोड़े को और योना पोटापोव को कहते हैं कि क्या आपको दिखाई नहीं दे रहा है। इट मीन्स टू पर्सन्स ने टोक दिया, थर्ड तो ऑफिसर स्वयं थे ही, officer plus coachman and one person more जो कि उस स्लेज की वजह से परेशान हो गए थे। Iona shifts about on his seat as if he were on needles. Iona जो है थोड़ा सा अपनी सीट से इधर उधर होता है, ऐसे लगता है कि इयोना अभी तक तो निडल्स पे थे। निडल्स इट मीन्स जो सुई हम कहते हैं, सुई धागे वाली जो सुई है, इट मीन्स एक ही पॉइंट पे बैठे रहे थे। लेकिन अब क्या किया इयोना, थोड़ा सा अपनी पोजीशन को चेंज किया। Moves his elbows as he were trying to keep his equilibrium, और अपनी जो एल्बोज हैं उनको भी एक दिशा दी ताकि उनके बीच में स्टेट ऑफ बैलेंस इक्विलिब्रियम बना रह सके। इट मीन्स वो चाहते थे कि कहीं कुछ ऐसा ना हो कि आगे कोई और उन्हें टोके या परेशान करे। And gasps about like someone suffocating. और देखिए यहाँ पे उनको एक घुटन महसूस हो रही थी, दम घुट रहा था, ऐसा लग रहा था कि एक घुटन सी महसूस हो रही है और वो समझ नहीं पा रहे थे कि मेरे संग ऐसा क्यों हो रहा है और क्या हो रहा है। योना बहुत अच्छे से समझ रहे थे, but there is no way of expressions, किससे शेयर करें, मेन प्रॉब्लम ही यही थी। What scoundrels they all are. Scoundrels, scoundrels means a man of bad behaviour. और क्या कहा जाता ऑफिसर के द्वारा, what scoundrels they are. अरे वो बाकी लोग कैसे हैं, बदमाश टाइप के हैं। Jokes the officer, one would think they had all entered into an agreement to jostle you और फॉल अंडर योर हॉर्स। और यहाँ पे बात आगे बढ़ाते हुए जो ऑफिसर हैं वो कहते भी हैं योना को कि मुझे ऐसा लगता है कि सभी आप ही की गाड़ी के अंदर आना चाहते हैं। Jostle, jostle means to push hard in a crowd, भीड़ भाड़ में जैसे धक्का मुक्की की जाती है उसी तरीके से ऑफिसर भी अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं कि कभी वो कोचमैन आपके पास में आ रहे हैं, कभी दूसरा पर्सन आपके पास में आ रहा है, तो ये गलत है, इतनी धक्का मुक्की नहीं होनी चाहिए। Iona looks around at the officer and moves his lips. Iona ने अपनी गर्दन को ऑफिसर की तरफ घुमाई और अपने लिप्स का मूवमेंट दिया। बट क्या ऑफिसर लिप्स मूवमेंट को समझ पाते हैं या उनकी आवाज़ को सुन पाते हैं क्या? बच्चों देखिए यहाँ पे और रीड आउट करिए। He evidently wants to say something, but the only sound that issue is snuffle. Iona Potapov जो स्लेज ड्राइवर हैं, कैब ड्राइवर हैं, वो अपने मुंह से कुछ शब्द निकालना चाहते हैं, कुछ बोलना चाहते हैं, पर हम क्या देखते हैं कि उनके तो सिर्फ स्नफल, नाक से ही आवाज़ आ रही है। इट मीन्स अलग ही तरह का साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। What? Asked the officer. Officer ने वापस पूछा, क्या हुआ, आप क्या कहना चाहते हैं? Iona twists his mouth into a smile and with an effort says hoarsely. Iona ने क्या किया, अपने माउथ को थोड़ा सा ट्विस्ट किया, स्माइल किया और वो चाहते थे कि मैं कुछ और बोलूं, इसके लिए थोड़ा सा उन्होंने अपने अंदर हिम्मत ली। My son Barin died this week. और हिम्मत लेके उन्होंने क्या कहा, मेरा जो बेटा है बैरिन नाम का, उनकी डेथ हो चुकी है, इसी वीक उनकी डेथ हो गई थी। हम what did he die of? और ऑफिसर बात आगे बढ़ाने के लहजे से कहते हैं कि बैरिन को क्या हुआ था, किस वजह से उनकी डेथ हुई थी। Iona turns with his whole body towards his fare and says, and who knows, they say high fever. Iona पूरी बॉडी समेत पीछे मूवमेंट करके ऑफिसर को क्या कहते हैं कि पता नहीं क्या हुआ था, वही जानते हैं, और उन्होंने तो मुझे ये कहा था कि मेरे बेटे को बहुत तेज फीवर हुआ था। He was 3 days in the hospital and then died. God's will be done. और मेरा बेटा 3 दिन हॉस्पिटल में रहा और उसके बाद में मेरे बेटे की डेथ हो गई। ये गॉड के द्वारा ही जो भी किया जा रहा है, गॉड के द्वारा ही है, गॉड का ही अल्टीमेट हम कह सकते हैं डिसीजन है। Turn round the devil sounds from the darkness. तभी अंधेरे में से आवाज आई। क्या आवाज आई? टर्न राउंड। और क्या आवाज आई? द डेविल। अरे तुम यहाँ पीछे क्या देख रहे हो, आगे देखो। Have you popped off old doggy, hey use your eyes. और वापस आवाज आती है कि क्या हुआ, तुम अपनी आंखों को यूज में नहीं ले रहे हो क्या, अपनी आंखों को यूज में ले। It mean something bad is going on. Go on, go on, says the officer, otherwise we shall not get there by tomorrow. और ऑफिसर थोड़ा सा झुंझलाते हुए क्या कहते हैं, जल्दी चलिए जल्दी चलिए, नहीं तो मुझे नहीं लगता कि हम कल तक वहाँ पहुँच पाएँगे, ज़्यादा लेट करी तो कल भी हो जाएगी। हरी अप अ बिट। और फिर वापस ऑफिसर कहते हैं कि थोड़ा सा आप जल्दी करिए ताकि मुझे लेट ना हो। The cab driver again stretches his neck, sits up and with a bad grace brandishes his whip. और जो इस कैब ड्राइवर होते हैं, इट मीन्स यानो पोटापोव होते हैं, वो क्या करते हैं, गर्दन को वापस स्ट्रेस देते हैं, घुमा लेते हैं और सही तरीके से बैठते हुए थोड़ा सा उनके अंदर एक दर्द होता है कि मुझे सुना नहीं जा रहा है, वापस एक कोड़ा अपने जो घोड़ा है उसको हल्का सा चाबुक मारते हैं। Several times again he turns to look at his fare, but the latter has closed his eyes and apparently is not disposed to listen. जब रास्ता चल रहा होता है, बार-बार यानो पोटापोव पीछे की तरफ देखते हैं ताकि ऑफिसर मेरी बात को कंटिन्यू सुन सके, बट होता क्या है, ऑफिसर ने अपनी आँखें बंद कर ली होती हैं और हम क्या कहते हैं, अपेरेंटली, अपेरेंटली मीन्स क्लियरली ये दिख रहा था कि he is not in a position to listen, willing ही नहीं थे, बिल्कुल इच्छा नहीं थी ऑफिसर की कि मैं इस कैब ड्राइवर की बात को कंटिन्यू सुनूं। क्यों? क्योंकि वो अपनी थोड़ी बहुत थकान उतारना चाहते थे। Having deposited the officer in the Vyborg, he stops by the tavern. अब क्या होता है, विबोर्ग आ जाता है, विबोर्ग आने के बाद में ऑफिसर को वहाँ पे कैब ड्राइवर के द्वारा छोड़ दिया जाता है। और फिर क्या होता है, टेवर्न, टेवर्न मीन्स मदिरालय। He stops by the tavern, हम जहाँ पे कहते हैं कि ड्रिंक्स वगैरह अवेलेबल होती हैं, wine shops. Double himself up on his seat and again remains motionless while the snow once more begins to cover him and his horse. यहाँ पे योना पोटापोव और उनके हॉर्स के संख्या होते हैं, वो वापस स्टिल पोजीशन में, मोशनलेस पोजीशन में आ जाते हैं। स्नो जो है एक बार फिर कैब ड्राइवर को और हॉर्स को ढकना शुरू कर देती है। इट मीन्स अगर आप चलते रहते हैं तो बर्फ आपसे साइड में होती रहती है और जैसे ही अपना चलना बंद होता है, आप मोशनलेस हो जाते हैं, जो स्नो हो रही है वो वापस आपको कवर करना शुरू कर देती है। An hour and another, then along the footpath with the squeak of galoshes and quarrelling come three young men, two of them tall.
And lanky, the third one short and humpbacked. अब क्या होता है, एक घंटा बीत जाता है, दो घंटा बीत जाता है और हम क्या देखते हैं कि एक टाइम बीइंग बीतने के बाद में एक आवाज़ सुनाई देती है। स्क्विक, स्क्विक मीन्स चरमराहट की, एक लाउड चरमराहट की आवाज़ सुनाई देती है और वह आवाज़ किसकी होती है? जूतों के रगड़ने की आवाज़ होती है। आपने देखा कि कई पर्सन्स को जूते रगड़ने की आवाज़ होती है, लेकिन यहाँ पे हम एक चीज़ और देख रहे हैं कि स्नोई जो लैंड है, दलदली लैंड है, और वहाँ पे किसी के जूतों की जो चरमराहट है वो अलग ही साउंड दे रही है। वो कोई और कौन है बच्चों? देखिए वो हैं टू तो मैन हैं जो लंबे होते हैं और लैंकी होते हैं, बहुत ही लंबे और पतले होते हैं। लैंकी मीन्स लंबे और पतले होना। बट एक पर्सन और कौन था वहां पे? वन शॉर्ट मैन भी था, बट उनके हम्प निकली हुई थी। अगर हम्प का हम मीनिंग देखें बच्चों तो कुबड़ निकलना, it means कुबड़ निकलने की वजह से वो हाइट में छोटे हो गए थे और दूसरे जो दो पर्सन्स थे वो थिन एंड लॉन्ग थे। अब क्या होता है, कौन इन तीनों में से आगे पीछे बैठेगा, इसी की कहानी यहाँ पे हम आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। Cabby to the police bridge in a cracked voice called the humpback. जो कुबड़नुमा व्यक्ति होता है, it means जो हाइट में छोटा व्यक्ति होता है, वो क्या कहते हैं, cabby, it means cab driver, हमें कहाँ पे जाना है, पुलिस ब्रिज पे जाना है। और जो हैमबैग होता है उनका वॉइस कैसा होता है, क्रैकिंग वॉइस होता है, लड़खड़ाती आवाज में वो अपनी बात को कंटिन्यू कर रहे हैं। The three of us for two grivniks. Iona picks up his reins and smacks his lips. Grivniks का मतलब होता है बच्चों एक ऐसी मुद्रा जो उस देश विशेष में चलती है। बात डिसाइड हो गई कि हम तीन जने जाएंगे, लेकिन हम तीन जने जाते हुए सिर्फ और सिर्फ टू ग्रिवनिक्स ही आपको पे करेंगे। और इयोना क्या करते हैं, इयोना को कोई मतलब नहीं होता कि कौन कितना अमाउंट दे रहा है, क्या दे रहा है, बट जो भी मिल रहा है मुझे वो सेटिस्फाई होके लेना है। इयोना ने क्या किया, अपने रिंस को उठा लिया और अपने लिप्स को मूवमेंट करने लग गए। Two grivniks is not a fair price, but he does not mind whether it is a ruble or five kopecks. To him it is all the same now, so long as they are fair. देखिए यहाँ पे योना की जो मेंटल पोजीशन है वो किस प्रकार हो रही है। आप देखिए योना जो है टू ग्रिवनिक्स पे भी एग्री हो जाते हैं, उन्होंने इतना भी नहीं माइंड किया कि वो रूबल में है या कॉपेक्स में है। रूबल भी एक रूसी मुद्रा है या फिर फाइव कॉपेक्स, इट मीन्स और भी अलग तरह की मुद्रा उसको मिल रही है। इस बारे में कोई भी डिस्कशन कैब ड्राइवर या पोटापोव के द्वारा थ्री पर्सन्स से नहीं किया जाता है। उनको तो सिर्फ क्या लगता है कि सो लॉन्ग आर फेयर्स, बस मुझे तो किराया मिल रहा है और मुझे एक जगह से दूसरी जगह को जाना है। The young man jostling each other and using bad language approach the sledge and all three at once try to get onto the seat. अब क्या होता है, तीनों जो पर्सन्स होते हैं, तीनों पर्सन्स आपस में बहुत ही गंदी लैंग्वेज यूज कर रहे होते हैं और वो तीनों स्लेज में आने के बाद में उन तीनों की कोशिश क्या होती है, पीछे बैठना। इट मीन्स घोड़ा गाड़ी में पीछे जो स्पेस होता है वहां पे अपना स्थान जल्दी से जल्दी लेना। और इसके बीच में ही क्या होता है, देखिए लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। क्यों होते हैं? Then begins a discussion as to which two shall sit and who shall be the one to stand. और तीनों में झगड़ा इस चीज पे होता है कि कौन दो हैं वो तो बैठेंगे और कौन एक है जो वहां पे खड़े रहेंगे। After wrangling, abusing each other and much petulance, it is at last decided that the humpback shall stand as he is the smallest. और फिर क्या होता है, रैंगलिंग। रैंगलिंग मीन्स बहुत ही ज़्यादा उन लोगों में नोकझोंक होती है और नॉइस और कॉम्प्लिकेटेड आर्ग्यूमेंट, तीनों जने आपस में आर्ग्यूमेंट कर रहे होते हैं बार बार। और डिसाइड क्या होता है, petulance. Petulance means bad language. आपस में बातें भी हो रही है बच्चों, डिसाइड भी करना चाह रहे हैं किस लैंग्वेज में। इट मीन्स उनकी जो लैंग्वेज है बहुत ही वल्गर लैंग्वेज होती है, बहुत ही गंदी होती है, उन्हें पता भी नहीं चलता है कि वो कहाँ पे खड़े हैं और कैसी लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं। बट लास्ट में क्या डिसाइड होता है बच्चों, लास्ट में डिसाइड होता है कि जो थिन एंड लॉन्ग पीपल होते हैं, टू पर्सन्स होते हैं, वो तो पीछे बैठेंगे और जो वन पर्सन, इट मीन्स कौन, जो हम पैक पर्सन होता है, जिस पर्सन के कुबड़ निकला हुआ होता है, हाइट में जो छोटे होते हैं, वो खड़े रहेंगे। यस, अब देखिए यहाँ पे जो खड़े पर्सन हैं उनका एटीट्यूड कैब ड्राइवर के प्रति कैसा हो रहा है। Now then hurry up, says the humpback in a twanging voice as he takes his place and breathes in Iona's neck. और अब जो बारी थी वो हम्बैक की थी, कुबड़नुमा व्यक्ति की थी, वो योना के पास में आके खड़े हो जाते हैं। इवन ऐसा लग रहा था कि वो जो सांस ले रहे हैं वो सांस भी पूरी योना के नेक तक जा रही है। और वो क्या कह रहे हैं, आप जल्दी करिए, जल्दी जल्दी चलिए, आपको बिल्कुल भी लेट नहीं करनी है। और उनकी जो लैंग्वेज होती है वो बहुत ही गंदी बदमिजाज वाली लैंग्वेज यूज की जा रही होती है उन लोगों के द्वारा। Old fury, fury, fury means having fur, fur वाला। Here mate, what a cap you have, there is not a worse one to be found in all Pittsburgh. और यहाँ पे कुबड़नुमा व्यक्ति अब कैब ड्राइवर से यानी पोटापोव से बहस करने लगते हैं और क्या कहते हैं, आप किस तरीके के हो, आपकी जो कैब है वो किस तरीके की है, मुझे नहीं लगता कि पूरे पीटर्सबर्ग में इस तरह की गंदी कैब यूज़ में ली जाती है। कैब के बारे में बात की जाती है, कैब की जो पोजीशन होती है वो कुबड़नुमा व्यक्ति को अच्छी नहीं लगती कि मुझे तो खड़ा रहना पड़ रहा है और वो दोनों बैठे हैं। हे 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 गिगल्स इयोना, सच है, गिगल्स, गिगल्स मीन्स एक अलग ही तरह की हंसी हंसना। जो इयोना पोटापोव है वो बोलते तो कुछ भी नहीं है बट अलग ही टोन में उनकी हंसी वहां पे झलकती है। Now you such a hurry up, are you going the whole way at this pace, are you, do you want it in the neck. और वो बार-बार जो हम्बैक होते हैं, कुबड़नुमा व्यक्ति होते हैं, वो क्या कहते हैं, आप जल्दी करिए, इतना धीरे-धीरे मत करिए, आप ऐसे चलेंगे तो हम कब तक अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचेंगे। My head feels like bursting, says one of the lanky ones. और जो पीछे बैठे व्यक्ति हैं वो आपस में बातें करना शुरू कर देते हैं। क्या करते हैं कि मेरा जो सिर है वो दर्द के मारे फटा जा रहा है। क्यों फटा जा रहा है? देखिए बच्चों, last night at the Donkmasov's vodka and drank the whole of 4 bottles of cognac. Cognac क्या होता है बच्चों? एक तरह की ब्रांडी होती है। जो लैंकी होता है, लंबा पर्सन होता है, वो अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि पिछली रात को मैं डोंकमेसोव गया था, तो डोंकमेसोव के अलावा वास्का और मैंने क्या किया, 4 बॉटल्स फिनिश कर दी। किसकी फिनिश कर दी? कॉग्नेक की फिनिश कर दी। और इसी की वजह से उनके सिर में बहुत तेज दर्द हो रहा होता है। और ऐसे ही बातें करते हुए वो कंटिन्यू करते हैं और जो हम्बैग होते हैं वो कंटिन्यू करते हैं कैब ड्राइवर के ऊपर गलत तरीके की लैंग्वेज यूज़ करके कि आप जल्दी चलिए, आप इतना टाइम मत लगाइए। तो क्या डेस्टिनेशन मिल पाएगा इन तीनों को? क्या कैब ड्राइवर अपने मन की बात इन तीनों से शेयर करके अपने माइंड को हल्का कर पाएंगे? कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे? बने रहिए बिंदु के साथ, क्योंकि कई सारे क्वेश्चंस के आंसर्स आपको ढूंढने हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें।